हाई फ्रेंट्स विल्कम टू माई चैनल तो फ्रेंट्स आज मैं आपको रेडिमेट जैसे डिजाइन बताऊंगे बिलकूर रेडिमेट जैसे डिजाइन है यह और बनाने में जितना दीखने में स्टफ लग रहा है दीखने में कि यह कैसे बना होगा उतना ही बनाने में यह बहुत ही easy है ये design और आप इसे कहीं भी apply करो आप जेन sweater में ladies sweater में ladies cardigan में baby girl baby boy किसी भी sweater में इस design को आप apply कर सकते हो बहुत ही अच्छी लगेगी friends ये दो ही सवाई की design है जी देखिये पीछे एकदम border जैसा बना है और आगे ये design बना हुआ है सिर्फ दोही सवाई की design है तो इस design को आईए हम बनाना आपको बताते हैं मैंने थोड़े से फंदे डाले है थोड़े से फंदे डाले है इसके मादे देखिये फर्स रो हमारी पहली सवाई उल्टे की तरफ तो फ्रेंट ये फंदे डालने के बाद अगर आपका उल्टा है तो इस सलाई आप उल्टा विन्हों सीधा है तो आप डारेक्ली सुरू कर देखिये इसको मैंने आपको पहले भी बताया है तो यह देखिए फर्स्ट रो पहली सलाई उल्टे की तरफ पूरी सलाई सारे फंदे को हम इसी प्रकार से उल्टा-उल्टा बोन लेंगे यह पहली सलाई कंप्लीट हो गई अब यह देखिए हमारी दूसरी सलाई दूसरी सलाई बेसिक बुनाई बिल्कुल साधा एकदम बिल्कुल जैसे हम बुनते हैं पहले फंदे को स्लीप करेंगे धागे को पीछे करेंगे एक फंदा हम सीधा बुनेंगे धागे को आगे करेंगे एक फंदा हम मुल्टा बुनेंगे जैसे हम बॉर्डर बनाते हैं सिंपल सा वैसे ही यह हमारी सेकेंड डूर दूसरी सिलाई बनेगी यह दूसरी सिलाई भी हमारे कम्प्लीट हो गई अप्र टीशी सिलाई देख्विए पहले फंदे को हम ऐसे इस्लिप कर लेंगे किनारिका है इसके बार यह देख्ये दूसरी फंदे को हम सीधा वुनेंगे तीसरा फंदा मारा उल्टा है तो इसको देखिए एक दो दो बार लपेट के भुनेंगे धागे को पीछे करेंगे फिर एक फंदा हम सीधा भुनेंगे दाइगे को आगे करेंगे एक फंदा वैसे ही दो बार लपेट के बुनेगे तो यह मारी थार्ड रो है तीसी सिलाई इसी प्रकार से कम्प्लीट हो जाएगी सीधा वाला सीधा ही बुनना है और उल्टे वाले फंदे में हमको दो बार लपेट कर बुनना है यह किलाने सीधा हुआ फंदा ऐसे ही तो यह देखिए मारी थार्ड रो भी कम्प्लीट हो गई अब आएगे मारी फोर्थ रो चोत्री सिलाई और डिजाइन की आख्री सिलाई आए पहले फंदे को हम ऐसे ही बुननेंगे अधागे को पीछे करेंगे और यह देखिए यह लपेटा हुए फंदा है मारा और यह धिको इधर एक दिख रहा है यह जाली जैसा और यह कि दो दो के बीच से निकालेंगे और इस फंदे को देखिए, खोल लेंगे और ऐसे ही भूमा के लेए आएंगे, हो गया, अब धागे को आगे करेंगे और एक फंदा हम उल्टा बुलनेंगे, फिर धागे को पीछे करेंगे, यह देखिए, यह एक दो दिख रहा है, दोनों के बुलना नहीं है, यह ऐसे है, फिर धागे को आगे करेंगे, एक फंदा हम उल्टा, धागे को पीछे करेंगे, ऐसे ही दो फंदे के नीचे से इस फंदे को खोल लेंगे, और ऐसे ही ले आएंगे, बुलना नहीं है, फिर धागे को आगे करेंगे, फिर एक फंदा हम उल्ट इस दो के नीचे से इस फंदे को ऐसे ले लिने गे और खे़ को आगे करेंगे थे अक्पूर भी करेंगे फिर हम वही करेंगे यह हमारी फोर्थ रो चौतिस लाई और डिजाइन की आख्षी सी लाई तो फ्रेंट से हो गई अब इसके बाद हम उल्टे की तरफ उल्टे की तरफ हम क्या करेंगे यह देखिए सीधा वाला फंदा हम सीधा बुनेंगे आगे करेंगे है उसको हम ऐसे ही दो बार लपेट के बुनेंगे जब हम इसको डिजाइन को सुरू करेंगे तो पहले तो हम चार सलाई बुनेंगे एक दो ऐसे सीम्पल बुना जाएगा इसके बाद यही दो सलाई उल्टे की तरफ हम ऐसे बुनेंगे और सिधे की तरफ हम डिजाइन बोनेंगे आप देख सकते हो कितना इजी है ये डिजाइन फिर आगे ये सिधा सिधा अब देखे थोड़ा सा ध्यान देना है इस थोड़ा सा ध्यान देजिएगा देखे पहले फंदे को तो हमने स्लिप किया और दागे को पीछे किया पिछली बार हम इधर से किये थे इस बार हम वही चीज इधर से करेंगे इधर से किये दागे को खोले और नीचे से से ले लिए दागे को आगे किया एक फंदा हम उल्टा गोने दागे को पीछे करेंगे और यह देखिए इस बार हम पूरे फंदे को इस साइट से लेंगे यह फिर दागे को आगे करेंगे यह देखिए बतर एक बार हमको राइट साइट से बुनना है एक बार हमको लैट से तो यह देखिए बस एक सलाई में हमको ध्यान देना है कि एक ब बुनना नहीं है उल्टा वला फंदा से लेकर खोल लेंगे, यह बहुत आसानी से आ जाती है क्योंकि मैंने इस फंदे को दोबार रहता है तो आ राम आ जाती है यह देखिये खोल दिये इसके बाद इस सलाइंग लेकर जी हो गई है बस अब आप देख सकते हो कि कितनी इजी डिजाइन है ये फिर हम क्या करेंगे उल्टे तरफ वैसे ही बुनेंगे जैसे मैंने आपको बताया सीधा सीधा बुनेंगे उल्टे में दो बार लपेट के फिर सीधे की एक बार हम इस साइट से निकालेंगे और एक बार इस साइट से इस प्रकार से हमारी ये डिजाइन कब डिट हो जाएगी ये देखिए ये सेम बिल्कुल ऐसे रेडिमर जैसे डिजाइन ये पड़ेगी ये दिखने में भी बहुत अच्छी लगती है तो फ्रेंस आपको ये डिजाइन कैसी लगी प्लीज हमें कमेंट करके जरूर बताएए वीडियो को लाइक करें सेयर करें कमेंट करें टेकिया बाबाए